बच्चो आज हम बात करने वाले हैं भारत में फास्फोरस की कमी हो गई है और क्यों क्यों क्योंकि फास्फोरस का प्रयोग एग्री कल्चर में यानि कि क्रिशी में होता है पी और के ये तीन ऐसे मैक्रो मॉलिकूल्स हैं जो कि पौदों के द्वारा इनकी बहुत आवशकता होती है पहला है नाइट्रोजन दूसरा फास्फोरस और तीसरा है पोटाश तीन तीनों का यूज ऐस अफटलाइजर किया जाता है और जो फास्फोरस है इसकी साथ समस्या ह कि देश की जो टोटल डिवांड है उसका 90% हिस्सा जो हमारा देश है वो विदेशों से इंपोर्ट करता है मतलब उसका आयात करना पड़ता है हमारे देश में फास्फोरस की लगबख पूरतया कमी है यह जो फास्फोरस का आयात किया जाता है इसका प्रियोग पटलाइज का देश है वो हमें जो है मैकसिमम वहां से हम मैकसिमम इंपोर्ट कर रहे हैं लेकिन समस्या आ जाती है दो जगों पे पहली समस्या आती है कि एक्सपोर्ट रेस्टिक्शन और दूसरी है जियो पॉलिटिकल टेंशन पहले बात कर लेते हैं एक्सपोर्ट रेस्टिक्शन की निरियात पर अगर प्रतिबंध लगा दिया जाए वुश्य केश बड़े डिपाजिटों में से एक चाइना के पास है और चाइना ने सं 2020 के बाद सभी प्रकार के निरियात जो फासफूरस के निरियात थे उस पर प्रतिबंध लगा दिया इसलिए इंटरनेशनल मार्केट में फास्फूरस की जो सप्लाई है उस पर कमी आई दूसरा जियो पॉलिटिकल टेंशन की बात करें तो अभी हमें पता है कि रशिया और युक्रेइन का युद्ध चलना है रशिया युक्रेइन वार इस वज़े से यूरोपियन यूनियन ज लिए जरूरी रॉक्स हैं उनकी मांग अचानक बढ़ गई है और इस वज़े से जो प्राइसे हैं वह शूट अप कर रहे हैं तो इसलिए भारत में किस तरह से इस चीज़ को रुका जाए इससे कैसे डिपटा जाए इसके लिए गवर्मेंट का एक प्लान है कि हम हमें सर्क कम किया जा सके और रिशाइकल और रिव्यूज करने लिए सबसे अच्छा तरीका जो दिखाइए ठाएपारा के अर्बन सिवेज जो शहरों का मल्में यह जो सिवेज होता है इस लोग phosphorus के deposit मंगा रहे हैं उसमें बड़ी भारी समस्या दिखाई पड़ती है कि उसमें cadmium नाम की metal बहुत जादा में पाई जाती है और cadmium it is a highly toxic material and it is toxic for heart तो देश में जब भी हम fertilizer use करते हैं खासकर मुरक्को के cadmium raise deposits के fertilizer समंगाते हैं तो उसमें बड़ी भारी समस्या यह है कि उसके उस fertilizer में cadmium नाम की metal mix रहती है और जब यह fertilizer हम apply करते हैं अपने खेतों में तो ऐसी सिती में जो पौधे हैं उस cadmium को absorb कर लेते हैं खासकर धान जैसे पौधे और इस वज़े से जो चावल आप खाते हैं उसमें cadmium की मात्रा अधिक होने से हिर्दे की बिमारी होने का खत्रा पैदा हो जाता है लेकिन अगर हम urban sewage का treatment करें उसकी recycling करें या wastewater का treatment करें तो ऐसी इस्तिती में जो है जो यह पास्वरस इन जगों से हम mining करके recycling करके निकालेंगे उसमें cadmium बिल्कुल भी नहीं पाया जाएगा यानि कि it is safe it will be safe to use as a fertilizer तो एक तो यह तरीका है कि circular economy करें जाए और दूसरा urban sewage का treatment किया जाए इसकी वज़े से हम बात कर सकते हैं कि safeguard हो जाएंगे उनको उतनी जादा दिक्कत नहीं आएगी इसके अलावा government क्या plan है कि किसानों को हम किसानों को crop rotation यानि की that is known as run of water और run of water क्या होता है जो हमारी जो खेत होते हैं खेत पे जब बारिश गिरती तो एक्स्ट्रा मातर में पानी जो है वो बह जाता है और इस पानी को हम वाहित जल या run of water कहते हैं चुकि खेत में आपने phosphorus का जरूरत से जादा मातर में मिट्टी में phosphorus है तो वाहित जल के साथ ये एक्स्ट्रा phosphorus भी बैह जाता है इसलिए किसानों को बार-बार अपने खेतों में phosphorus का application करना पड़ता है उसको बार-बार जादा मातर में डालना पड़ता है तो सस्यावरतन that is known as crop rotation crop rotation और cover propping करके हम जो ये run of water के ज़र ये जो extra मात्रा में phosphorus हमारा wash out हो रहा है उसका amount भी कम कर सकते हैं जिसकी वज़े से किसानों को comparatively कम मात्रा में phosphorus का application करना पड़ेगा फिर government exploring and exploiting domestic phosphorus reserve यानि कि देश में जो phosphorus की reserve हो सकते हैं उनका exploration करने की आवशकता है और जो phosphorus reserve वर्तमान में उपस्तित हैं उनका प्रचुर मात्रा में दोहन करने की आवशकता है कि हम देश के जितने भी reserve हैं उन में से जादा जादा मात्रा में phosphorus को निकाल कर देश की circular economy में डालें circular cycle है उसके अंदर अगर हम personal level पर करें individual level पर बात करें तो अगर आप meat का consumption कम करते हैं और जो आपके घर से निकलने वाला गीला कच्रा है उसकी अगर आप compost बनाते हैं उसको recycle करते हैं तो ऐसी सिती में भी पौदों की phosphorus fertilizer पर dependency वो कम हो जाती और meat consumption करने से देश की total phosphorus requirement जो है वो भी कम होती है इन तरीकों से हम जो है देश में phosphorus की जो demand और supply का जो gap है उसको काफी हद तक fulfill कर सकते हैं और इसमें बहुत अच्छा जो अभी initiative लिया जा रहा है कि सीवेश treatment करके उसमें से सीवेश से phosphorus की mining करके हम जादस जादा मातर में phosphorus फटलाइजर का निर्माड कर सकते हैं और ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये phosphorus जो है ये cadmium free यानि cadmium नाम की toxic metal से free रहेगा और ये देश के लोगों के लिए agriculture के लिए किसानों के लिए और हमारी economy के लिए सभी के लिए ये विन-विन situation होगी इसकी वज़े से हमें आने वाले समय में sustainable agriculture का विकास करने में सहायता मिलेगी तो एक नई तरह की novel एक thinking है जो भारत सरकार लेकर आ रही है और ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि देश की dependency आने वाले समय में हम आशा करते हैं कि phosphorus के आयात में हमारी कम से कम हो जाए और देश में जो prices fluctuation हो रहा है साथ ही साथ जो जहरीली metals जैसे की cadmium जैसी metals है उनकी soil में percentage कम हो तो ऐसे स्थिति में ये हमारे देश के लिए और देश्वासियों के लिए एक अच्छी शुरुबात होगी तो आज की वीडियो लेक्चर में इतना ही फिर मिलाकात करेंगे आपसे अगने लेक्चर में तब तक के लिए धन्यबाद